Hello and welcome to Genique. स्वागत है आप लोगों का एक और कंसेप्ट लेक्चर में। और आज के कंसेप्ट लेक्चर में बात करेंगे surface tension के बारे में। जैसा कि आप लोगों को ध्यान है कि हर दिन मैं टेलीग्राम पर कुछ क्वेश्चंस भेजता हूं और उस क्वेश्चन से रिलेटेड कंसेप्ट के बारे में बात करते हैं और ट्राई करेंगे कि 10 मिनट के अंदर इस कंसेप्ट को अच्छे से समझ सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं surface tension पर। surface tension फिनोमिना बेसिकली होता क्या है, उस चीज को समझने के पहले मैं एक एनालॉजी से, एक एग्जांपल से आपको समझाना चाहूंगा, जिसकी वजह से आपको surface tension एक मिनट में समझ में आ जाएगा। मोस्ट ऑफ स्टूडेंट के साथ ये होता है कि surface tension को इमेजिन नहीं कर पाते कि ये फिनोमिना जो है वो कैसे एक्ट कर रहा है किसी भी पर्टिकुलर सरफेस पर। पहले तो नाम से क्लियर होता है surface tension मतलब सरफेस के ऊपर टेंशन होगी, ये तो नाम से क्लियर है। अब बात करते हैं एनालॉजी की। सपोज करें कि किसी दो वॉल के बीच में मैंने एक वायर बांध दिया है। अब ये वायर बांधा हुआ वायर एकदम स्ट्रेच है, वायर एकदम स्ट्रेच है, ये एकदम सीधा सीधा है। अब जैसे ही मैंने यहाँ पर कुछ वेट लगाया, जैसे ही यहाँ पर डब्ल्यू वेट लगाया, अब ये वायर नीचे की तरफ स्ट्रेच होगा, नीचे की तरफ ये स्ट्रेच होगा, और यहाँ पर जो इसकी दोनों साइड है, ये दोनों साइड क्या फील करेगी, दोनों साइड यहाँ पर टेंशन फील करेगी। मतलब ये जो दोनों साइड है यहाँ पर टेंशन फोर्स आ जाएगा। ये जो एनालॉजी है, ये जो फिनोमिना है, यही वर्क करता है surface tension के केस में भी। कैसे, चलिए बात करते हैं। लेट सपोज कि एक कंटेनर के अंदर एक किसी भी टाइप का फ्लूइड भरा है या फिर लिक्विड भरा, आप मोस्ट स्पेसिफिकली लिक्विड से समझ सकते हैं कि किसी कंटेनर के अंदर लिक्विड भरा है। अब यहाँ पर मैंने जो ग्रीन वाला पार्टिकल बनाया, ये एक इस लिक्विड का एक पार्टिकल बनाया। अब ये पार्टिकल क्या है, ये सराउंडिंग पार्टिकल से घिरा हुआ है, इसके चारों तरफ, इसके चारों तरफ बहुत सारे पार्टिकल है। रीजन क्या है, रीजन है यहाँ पे एक प्रॉपर सिमेट्री बनी हुई है। इस प्रॉपर सिमेट्री की वजह से क्या होगा कि इसके बीच में जो कोहेसिव फोर्स एक्ट कर रहे होंगे, सेम मॉलिक्यूल्स के बीच में कोहेसिव फोर्स एक्ट करते हैं, तो यहाँ पर जो कोहेसिव फोर्स एक्ट कर रहे होंगे वो ड्यू टू सिमेट्री, इस वर्ड का ध्यान रखिए, ड्यू टू सिमेट्री वो क्या होता है, बैलेंस हो जाता है। तो यहाँ पर इस जो इंटीरियर मॉलिक्यूल है यहाँ पर कोई भी अनबैलेंस फोर्स नहीं रहता है। लेकिन जो मॉलिक्यूल्स यहाँ सरफेस पर है वहां पर क्या होता है कि नीचे की तरफ से तो एक अट्रैक्शन फोर्स लग रहा, कौन सा attraction force, cohesive attraction force. लेकिन ऊपर यहाँ पर तो कोई मॉलिक्यूल है नहीं, ऊपर यहाँ पर क्या है, डिफरेंट मॉलिक्यूल है। जो ऊपर वाले मॉलिक्यूल्स है, डायरेक्शन इनकी थोड़ी चेंज हो गई है, ये सारी सरफेस से ऊपर की तरफ लगेंगे, ठीक है। जो ऊपर वाले मॉलिक्यूल्स है वहां पर लग रहा है एयर के कारण अट्रैक्शन फोर्स। अब जो एयर के कारण जो कोहेसिव फोर्स लग रहा है उसका मैग्नीट्यूड होता है कम, और जो वाटर के कारण, आ, वाटर के कारण जो कोहेसिव फोर्स लगता है उसका मैग्नीट्यूड होता है ज्यादा। तो कंपैरेटिवली आप क्या समझ सकते हैं कि ऊपर की तरफ जो फोर्स लग रहा है उसका मैग्नीट्यूड कम है और नीचे की तरफ जो फोर्स लग रहा है उसका मैग्नीट्यूड ज्यादा है। तो ये ज्यादा मैग्नीट्यूड क्या ट्राई करेगा कि इस सरफेस को, ये जो फ्री सरफेस बनी है ना यहाँ पे, इस सरफेस को ट्राई करेगा ये नीचे की तरफ पुल करने के लिए, ये ट्राई करेगा नीचे की तरफ पुल करने के लिए। जिस तरह यहाँ पर कुछ वेट लगा उसी तरह यहाँ पर एक अनबैलेंस फोर्स लग रहा है जो इस सरफेस को नीचे की तरफ पुल करेगा। तो यही रीजन होता है कि इसी पुल फोर्स के कारण किसी भी सरफेस में क्या आ जाता है, किसी भी सरफेस में आ जाता है surface tension. जो वो सरफेस होती है वो एक टेंशन फील करती है, वो एक पुल फोर्स फील करती है। जैसा कि लिखा है imbalance force of attraction force at interface. Interface पे क्या होता है कि अनबैलेंस्ड इम्बैलेंस्ड इनबैलेंस अट्रैक्शन फोर्स होते हैं। ठीक है, चलिए ठीक है। उसकी वजह से क्या होता है कि surface tension acts as a stretch membrane. अब ये क्या है, जो सरफेस होती है बेसिकली इस surface tension के कारण ये सरफेस क्या है, स्ट्रेच्ड मेम्ब्रेन की तरह एक्ट करती है। स्ट्रेच्ड मेम्ब्रेन कैसे समझ सकते हैं? स्ट्रेच मेम्ब्रेन का मतलब है कि आप सपोज करें एक बलून की सरफेस, जो एक गुब्बारे की सरफेस होती है ना, उसी तरह ये सरफेस एक्ट करती है। अब ये जो पुलिंग फोर्स होता है, ये जो पुलिंग फोर्स होता है यही रिजल्ट करता है किसमें, surface tension में। यह जो सरफेस के ऊपर जो टेंशन बनती है यही होती है surface tension. तो ये हो गई एनालॉजी से समझ सकते हैं कि surface tension किसी भी सरफेस पर कैसे आती है। अब इससे रिलेटेड कुछ जो फैक्ट्स है उस पर बात करते हैं। जो surface tension है वो हमेशा एक्ट करती है इंटरफेस पर, दो फ्लूइड्स के इंटरफेस पर। इसका मतलब क्या है कि ये एक बाइनरी प्रॉपर्टी है ऑफ फ्लूइड, कि ये जो surface tension है वो बाइनरी प्रॉपर्टी ऑफ, अ, फ्लूइड पर डिपेंड करती है। जैसे मैंने नीचे बताया कि लिक्विड है, ऊपर की तरफ तो एयर है, तो यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर हो गए दो पर्टिकुलर फ्लूइड। या फिर सिमिलरली, सिमिलरली अगर मान लीजिए कि किसी कंटेनर के अंदर नीचे कोई एक टाइप का फ्लूइड भरा है और ऊपर किसी दूसरे टाइप का फ्लूइड भरा है, ऊपर किसी दूसरे टाइप का फ्लूइड भरा है, और दोनों ही आप स-, मान सकते हैं कि यहाँ पर लिक्विड है, तो यहाँ पर जो इसकी बीच वाली सरफेस है ना, यहाँ पर भी surface tension, यहाँ पर भी surface tension फोर्स हल्का सा एक करता है। मैग्नीट्यूड किस पे डिपेंड करेगा? मैग्नीट्यूड डिपेंड करेगा कि जो कोहेसिव फोर्स का जो बैलेंस है, कोहेसिव फोर्स का बैलेंस है वो कैसे है, कि यहाँ पर जो ऊपर की तरफ कम है या ऊपर की तरफ ज्यादा है, या नीचे की तरफ कम है या नीचे की तरफ ज्यादा है। तो ये जितना ज्यादा इम्बैलेंस रहेगा उतनी ही ज्यादा surface tension की वैल्यू देखने को मिलेगी। जैसा कि आप लोगों को ध्यान है कि वाटर के केस में जो surface tension की वैल्यू होती है वो होती है अराउंड 0.073, 0.073 अराउंड होती है। जबकि अगर मैं बात करूं मरकरी के केस में, मरकरी और एयर के केस में, तो वो होती है 0.44। तो एक चीज आपको पता चल रही होगी कि मरकरी के केस में बहुत ज्यादा है, एचजी के केस में बहुत ज्यादा है। रीजन क्या है? क्योंकि मरकरी के केस में क्या होता है कि जो कोहेसिव फोर्सेस होते हैं मरकरी के अंदर, जो एचजी में कोहेसिव फोर्सेस होते हैं उनका मैग्नीट्यूड होता है ज्यादा, और एयर का तो सेम मैग्नीट्यूड है, एयर के जो कोहेसिव फोर्स है उनका सेम, सेम मैग्नीट्यूड है, तो यही रीजन होता है कि इसकी वैल्यू होती है high as compare to water की। तो यहाँ हो गई surface tension की बात, पता चल गया कि ये इंटरफेस पे वर्क करता है और बाइनरी प्रॉपर्टी ऑफ फ्लूइड पर डिपेंड करता है। मैथमेटिकल फॉर्मूले की बात करूं कि मैथमेटिकल फॉर्म में surface tension को कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, तो आप समझ सकते हैं कि जो ये जो टेंशन फोर्स, ये जो पुलिंग फोर्स लग रहा है ना, अगर मैं इसको यूनिट लेंथ से डिवाइड कर दूं, फोर्स पर यूनिट लेंथ, उसी को बोलेंगे surface tension. जो क्वांटिटी निकल के आएगी वो होगी surface tension, और इसको डिनोट किससे करते हैं, इसको डिनोट करते हैं सिग्मा से। ये जो साइन है इसको सिग्मा बोलते हैं, ठीक है। तो इसी को मैं फॉर्मुलेट करके लिखता हूं, sigma is equal to force, कौन सा फोर्स है ये, ये पुलिंग फोर्स कर दीजिए, surface tension फोर्स कर दीजिए, डिवाइड बाई लेंथ। ये लेंथ बेसिकली होती है कितनी लेंथ पर ये surface tension फोर्स एक्ट कर रहा है, ये जो फोर्स लगता है ना कितनी लेंथ पर फील कर रहा है। यूनिट की बात करूं तो जो यहाँ पर है फोर्स, फोर्स की यूनिट होती है न्यूटन, और यहाँ है लेंथ, लेंथ की यूनिट होती है मीटर, तो सिग्मा की यूनिट क्या हो गई, surface tension की यूनिट हो जाएगी न्यूटन पर मीटर। यहां तक बात हो गई।
अब इसमें एक चीज और समझने वाली वो ये है कि surface tension को एक फॉर्म में और रिप्रेजेंट कर सकते हैं या फिर इसकी एक डेफिनेशन और है। वो कौन सी डेफिनेशन है? वो है जो surface tension होता है उसको surface tension is also expressed as the change in surface energy to change in surface area. ये जो चेंज इन सरफेस एनर्जी है इसको आप कह सकते हैं स्ट्रेचिंग वर्क भी कह सकते हैं। स्ट्रेचिंग वर्क मतलब कहने का मतलब आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि लेट सपोज कि मैंने यहाँ पर एक वायर का अरेंजमेंट बनाया और यहाँ पर ये जो वायर है, ये जो वायर है ये है यहाँ पर मूविंग वायर, ये जो वायर है यहाँ पर ये है यहाँ पर मूविंग वायर, ये वायर जो आगे पीछे सरक सकता है। तो यहाँ जो सरफेस बनी हुई है, यहाँ जो ये सरफेस बनी हुई है, ये वाली सरफेस, यहाँ पर ये जो सरफेस बनी हुई है, यहाँ पर लग रहा है surface tension फोर्स। जैसे ही मैं इस मूविंग वायर को मैं आगे की तरफ मूव करता हूँ और ये वायर यहाँ आ जाता, मूविंग वायर आ जाता आगे की तरफ, लेट सपोज यहाँ पर, तो ये जो सरफेस एरिया बढ़ा है ना, ये जो सरफेस एरिया बढ़ा है, उस सरफेस एरिया बढ़ने के साथ क्या है, इसकी एनर्जी भी बढ़ी है, सरफेस एनर्जी बढ़ी है। तो आप क्या लिख सकते हैं कि जो सिग्मा होता है वो क्या हो सकता है, change in surface energy divide by change in area, या फिर कह सकते हैं आप कि ये जो डब्ल्यू वर्क करा गया ना, ये जो स्ट्रेचिंग वर्क करा गया ना, डिवाइड बाई डेल ए, आप दोनों से ही रिप्रेजेंट कर सकते हैं इस चीज को। तो यहाँ पर समझ में आ गया कि जो surface tension होता है, जो surface tension क्वांटिटी होती है, उसको एक फॉर्म में और रिप्रेजेंट करा जा सकता है। फॉर्मूला क्या हो जाएगा, sigma is equal to del E divide by del A is equal to W divide by del A. दोनों का मतलब पता चल गया, चेंज इन सरफेस एनर्जी और डब्ल्यू क्या है यहाँ पर स्ट्रेचिंग वर्क। यूनिट के बारे में बात करूं तो ये जो डब्ल्यू है, जो डब्ल्यू है इसकी यूनिट होती है जूल, यहाँ पर वर्क है ना तो इसकी यूनिट होती है जूल, और जो एरिया है उसकी यूनिट होती है मीटर स्क्वायर। तो यहाँ पर मैं इसकी सिग्मा की यूनिट लिख सकता हूँ जूल पर मीटर स्क्वायर। एक चीज का ध्यान देना, अगर इसी को मैं आगे सॉल्व करूँ, वापस इसी को सॉल्व करूँ तो जूल को लिखते हैं न्यूटन मीटर और मीटर स्क्वायर को मीटर स्क्वायर, एक मीटर से एक मीटर कट, ये वापस वही यूनिट आ जाती है न्यूटन पर मीटर, जो कि पहली स्लाइड में देखी थी सिग्मा की। तो अल्टीमेटली, अल्टीमेटली दोनों चीजें होती है सेम यूनिट, आप कैसे भी लिख सकते हैं कन्वर्ट करके। तो एक यूनिट होती है न्यूटन पर मीटर और एक यूनिट होती है जूल पर मीटर स्क्वायर। चलिए यहाँ तक बात हो गई। कुछ और इंटरेस्टिंग फैक्ट के बारे में बात कर ली जाए कि जो surface tension होता है, जो सरफेस के ऊपर जो है एक पुलिंग फोर्स, जो स्ट्रेचिंग फोर्स लग रहा है ना, वो बेसिकली क्या होता है कि टेम्परेचर इंक्रीज करने पर वो डिक्रीज हो जाता है। जो ये फोर्स ऑफ जो कोहेसिव फोर्स लग रहा है ना, उसका मैग्नीट्यूड क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है। तो मैग्नीट्यूड डिक्रीज हुआ, जैसे ही टेम्परेचर बढ़ाया मैग्नीट्यूड डिक्रीज हुआ, और मैग्नीट्यूड डिक्रीज होने की वजह से surface tension की वैल्यू भी हो जाती है डिक्रीज। और वाटर के केस में जनरली मोस्ट ऑफ ये वाटर के केस में समझा जाता है कि वाटर के केस में क्या होता है कि अगर मैं वाटर के अंदर सोल्ट ऐड करूं, अगर मैं वाटर के अंदर सोल्ट ऐड करूं तो क्या होगा, surface tension की वैल्यू बढ़ जाती है। और अगर वाटर के अंदर मैं सोप या फिर डिटर्जेंट ऐड करूं तो surface tension की वैल्यू डिक्रीज हो जाती है। रीजन क्या है, रीजन यही है कि अगर मैंने सोप और डिटर्जेंट ऐड करा है तो उसकी वजह से जो कोहेसिव फोर्स है उनका मैग्नीट्यूड हो जाता है कम, और वाटर ऐड करने पर कोहेसिव फोर्स जो होते हैं उनका मैग्नीट्यूड हो जाता है ज्यादा। एक एग्जाम्पल दूं आपको ध्यान होगा, एक सी का नाम सुना होगा आपने, डेड सी। डेड सी जिसे आप कहते हैं कि उसमें बहुत सारा सोल्ट है। अब उसमें क्या होता है, ह्यूमन है ना, बिना आप कह दीजिए बिना तैरे भी ऑटोमेटिक सरफेस पे आते हैं और उस सरफेस पे surface tension की वैल्यू बहुत हाई होती है। रीजन क्या है, सोल्ट का अमाउंट बहुत ज्यादा है, सोल्ट का अमाउंट बढ़ा तो surface tension की वैल्यू भी इंक्रीज हो जाएगी। तो ये वहां पर फिनोमेना वर्क करता है। कुछ और इंटरेस्टिंग surface tension के बारे में, surface tension is a scalar quantity. अब ये स्केलर क्वांटिटी क्यों है, इसका रीजन ये है कि यहाँ पर डायरेक्शन भी है और यहाँ पर मैग्नीट्यूड भी है, लेकिन जो वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन है surface tension उसको फॉलो नहीं करता। Vector law of addition surface tension follow नहीं करता, इसलिए स्केलर क्वांटिटी है। और vector vector law of addition क्या होता है ये आपने इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा होगा, ज्यादा यहाँ डिस्कस करने की जरूरत है नहीं वैसे। नेक्स्ट लाइन है surface tension is a phenomena of cohesion force. जैसा कि मैंने बताया कि कोहेशन ये टोटली जो फिनोमिना है ना, ये बेसिकली डिपेंड कर रहा है जो भी फ्लूइड है उसका अंदर उसके मॉलिक्यूल के बीच में कितना कोहेसिव फोर्स है। तो कंपेरेटिवली जितना कोहेसिव फोर्स रहेगा उसी हिसाब से ये मैग्नीट्यूड डिसाइड होगा। यहां तक हो गई बात। तो ये था टोटल सरफेस, ये था टोटल पूरा पूरा surface tension से रिलेटेड कंसेप्ट, और ट्राई करें कि 10 मिनट के अंदर इस पूरे कंसेप्ट को कवर करने की। अगर आप लोग इंटरेस्टेड है इसी टाइप के मजेदार कंसेप्ट समझने के लिए तो आप लोगों के लिए भैया एक है बेस्ट ऑफर। अब वो बेस्ट ऑफर क्या है, बेस्ट ऑफर ये है कि आप लोगों के लिए सिविल इंजीनियर्स के लिए आरएसएम एसएसबी Junior_engineering को टारगेट करते हुए शौर्य बैच एक लॉन्च करा गया है। Genique की तरफ से आपके लिए एक शौर्य बैच लॉन्च करा गया है, जिसकी, जिसकी ऑफर प्राइस 2 फरवरी तक तो थी भैया 2500, तो जिन्हों, जिनका मिस हो गया, जो भी हो गया, जल्दी से अभी भी खरीद लीजिए, क्योंकि भले प्राइस थोड़ी हाई है लेकिन आपकी प्रिपरेशन में किसी भी टाइप की कमी नहीं रहनी चाहिए। तो जल्दी से जाइए आरएसएम एसएसबी Junior_engineering के लिए शौर्य बैच, आप प्ले स्टोर पे जाइए, Genique लर्निंग ऐप वहां से आप इंस्टॉल कर सकते हैं और फर्दर जो आपकी इंफॉर्मेशन है वहां पर मिल जाएगी आप लोगों को। चलिए ठीक है, अब उन क्वेश्चंस पे बात करता हूं जो मैंने टेलीग्राम पे सेंड करे, जल्दी से उन पे बात कर लेते हैं। एक था न्यूमेरिकल वाला हर दिन की तरह, और बाकी के थे थ्योरेटिकल वाले। तो पहले थ्योरेटिकल पे बात कर लेते हैं, न्यूमेरिकल पर सबसे लास्ट में बात करते हैं। चलिए ठीक है, पहला जो क्वेश्चन है वो है आज का, surface tension of water can be reduce. अब ये बात कर रहा है कि सिग्मा को कैसे रिड्यूस कर सकते हैं। अब सिग्मा को रिड्यूस करने का क्या है, सिग्मा को रिड्यूस करने का तरीका देखते हैं। Dissolving common salt in water, कि अगर मैंने सोल्ट मिलाया, अब जैसे कि अभी देखा सोल्ट मिलाने पर तो surface tension की वैल्यू इंक्रीज हो जाती है, डिक्रीज नहीं होती है। डिक्रीजिंग टेम्परेचर ऑफ वाटर, कि मैंने टेम्परेचर डिक्रीज कराना तो उससे भी surface tension की वैल्यू इंक्रीज होती है। जैसा बताया था कि अगर टेम्परेचर इंक्रीज करा, टेम्परेचर इंक्रीज करा तो surface tension डाउन जाएगा, लेकिन यहाँ पर टेम्परेचर डाउन जा रहा है तो surface tension अप जाएगा, तो यहाँ पर surface tension की वैल्यू भी रिड्यूस नहीं हो सकती। लेकिन जो सी ऑप्शन है वो है यहाँ पर सही ऑप्शन की एडिंग ऑफ डिटर्जेंट, जैसे ही डिटर्जेंट मिलाया surface tension की वैल्यू हो जाएगी डिक्रीज। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, यूनिट ऑफ surface tension. एक यूनिट तो सीधी सीधी पता है, sigma is equal to newton per metre. चलिए ठीक है, दूसरी यूनिट एक और बताई थी मैंने, वर्क डिवाइड बाई एरिया, जो कि होती है joule divide by metre square, इसके बारे में बात कर ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है As we increase temperature surface tension will, जैसे ही मैंने टेम्परेचर बढ़ाया surface tension क्या हो जाएगा, surface tension हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। ये सारे के सारे फिनोमेना के बारे में समझ लिया। अब एक क्वेश्चन था न्यूमेरिकल, उस पर बात कर लेते हैं कि एक नीडल है, एक नीडल है जिसकी पाँच सेंटीमीटर लेंथ है, पाँच सेंटीमीटर लेंथ है, can just rest on the surface of water, water की सरफेस के ऊपर रेस्ट कर रही है विदाउट वेटिंग। विदाउट वेटिंग मतलब वो सरफेस को गीला नहीं कर रही है। इसका भी मैं बताऊंगा क्या रीजन है। What is the weight, इसका वेट निकालना, किसका, इस नीडल का वेट निकालना है, और surface tension की वैल्यू यहाँ पर गिवन है वाटर के केस में 0.07 न्यूटन पर मीटर। चलिए ठीक है, इसका डायग्राम बना लिया जाए। इसका डायग्राम कुछ इस, इस तरह होगा। ये है वाटर, वाटर के ऊपर बने हुए नीडल, और यहाँ पर ये जो येलो वाले एरोज है ये क्या बता रही है, surface tension फोर्स एक्ट कर रहे हैं। चलिए ठीक है, यहाँ तक होगी बात क्लियर। अगर मैं इसको साइड से देखूं, अगर मैं इसको ऐसे वाले व्यू से देखूं तो मेरे को दिखेगी एक सरफेस। अभी यहाँ पर नीडल नहीं रखी हुई है, अभी यहाँ पर नीडल नहीं रखी हुई तो एक सीधी सीधी सरफेस दिखेगी। अब यहाँ पर क्या, जैसे ही नीडल आई, जैसे ही थोड़ी सी नीडल आई, उस केस में क्या होगा, नीडल आते ही यहाँ पर क्या होगा, ये हल्का सा हो जाएगा सरफेस बेंड, क्योंकि यहाँ पर कुछ ना कुछ वेट आया, कुछ ना कुछ यहाँ पर वेट आया। अब एक चीज जो समझने वाली है वो ये है कि ये जो वेट आया ना, इस नीडल के ऊपर जो वेट आया ना, वो वेट कैसे बैलेंस होगा, ये वेट ऐसे बैलेंस होगा, नीचे की तरफ तो इसका वेट लग रहा है और ऊपर की तरफ क्या लग रहा है, ऊपर की तरफ लगेगा यहाँ पे surface tension फोर्सेस। यहाँ क्या लगेगा, surface tension फोर्सेस। जो मैंने ये दोनों एरो बन-, बनाई है ना, वो यही बताती है कि ऊपर की तरफ लगेगा surface tension forces, surface tension forces लगेगा ऊपर की तरफ। तो बेसिकली यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर अब ये पूरी स्टेटिक कंडीशन में है, इक्विलिब्रियम में है, तो यहाँ पर नेट फोर्स हो जाएगा जीरो। नेट फोर्स मतलब जो वेट होगा वो किसके बराबर होगा, वो होगा surface tension फोर्स के बराबर। तो वेट को इक्वल कर दिया surface tension फोर्स के बराबर, weight is equal to F. और यहाँ पर जो सर्फ, जो जैसा कि फॉर्मूला था sigma is equal to F by L, यहां से मैंने फोर्स निकाला तो हो जाएगा सिग्मा इनटू एल, ये हो गया फोर्स। अब ये जो एल होता है ना, ये एल बेसिकली होता है कितनी लेंथ पर, कितनी लेंथ पर ये जो फोर्स है वो एक्ट कर रहा है। चलिए देख लेते हैं। एक चीज समझना, अगर यहाँ पर एंगल गिवन होता है ये वाला या ये वाला, तब तो एंगल भी कंसीडर कर लेते हैं, लेकिन यहाँ एंगल गिवन नहीं है तो मानेंगे कि ये जो एंगल बना रहा है वो लगभग जीरो डिग्री बना रहा है, और कोस जीरो क्या होता है, कोस जीरो होता है वन, तो यहाँ पर एंगल की बात ही नहीं करेंगे। लेकिन इस जो ये जो सरफेस है ना, हल्की सी बेंड हुई, यहाँ पर इधर की तरफ से भी surface tension लगेगा और इधर की तरफ से भी surface tension लगेगा, इधर की तरफ से भी लगेगा और इधर की तरफ से भी लगेगा, और अल्टीमेटली ये जो एक्ट कर रहा है ये इस तरह एक्ट कर रहा है। तो सिग्मा एल इधर वाला, सिग्मा एल इधर वाला, दोनों साइड से लग रहे हैं, दोनों साइड से फोर्स लग रहे हैं, तो ये बेसिकली क्या हो गया, ये हो जाएंगे यहाँ पर टू सिग्मा एल। तो ये हो जाएगी अपने two sigma L, W is equal to two sigma L आ गया, टू इंटू सिग्मा की वैल्यू 0.07 गिवन है, 0.07, और जो एल है यहाँ पर लग, रखनी है लेंथ, कितनी लेंथ पर एक्ट कर रहा है। तो यहाँ पर नीडल की लेंथ क्या है, 5 सेंटीमीटर, सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करा तो ten to the power minus two का मल्टीप्लाई कर दिया, और इसको सोल्व करने पर वैल्यू आएगी जीरो पॉइंट, इसको सोल्व करने पर वैल्यू आएगी zero point double zero seven, zero point double zero seven. यहां तक तो बात हो गई। अब एक चीज का और ध्यान रखना, बहुत सारे बुक्स में या फिर बहुत सारे टेस्ट सीरीज में आपको एक क्वेश्चन ये भी देखने को मिल जाता है कि बहुत में ये आंसर आता है zero point double zero three five. Reason क्या है उसमें, ये मान के चलते कि ये जो सरफेस है ना ये बिल्कुल बेंड नहीं हुई, ये बिल्कुल ऐसे कैसे रखी हुई है, नीचे की तरफ वेट एक्ट कर रहा है और ऊपर की तरफ surface tension sigma L act कर रहा है, तो W is equal to sigma L कर देंगे, टू का मल्टीप्लाई नहीं करते तो आंसर आता है zero point double zero three five. तो ये थोड़ा सा कंफ्यूजन वाला रहता है, आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है। जब भी नीडल या फिर सरफेस के ऊपर कोई चीज ऐसे रखी हुई है, दोनों साइड से surface tension फोर्स आएगा, टू से मल्टीप्लाई करना, सोल्व करना, आंसर आ जाएगा एक बार में, एक बार के अंदर आपका आंसर आ जाएगा। तो ये सारे के सारे जो क्वेश्चन थे, जो चार क्वेश्चन थे, ये चारों के आंसर है, आप एक बार देख लेना। जिन लोगों ने अटेम्प्ट नहीं करा वो जाइए टेलीग्राम पर, टेलीग्राम की लिंक आपको फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी, फर्स्ट कमेंट में पिन मिल जाएगी, वहां से जाइए इस क्विज को अटेम्प्ट करें। और डेली की डेली क्विज आती है वो भी अटेम्प्ट, अटेम्प्ट करें। चलिए ठीक है, मिलता हूँ इसी टाइप के और कंसेप्ट लेक्चर में। अभी के लिए यहीं तक करते हैं, ठीक है। Bye bye, thank you so much and take care.